Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपसे शेयर करने वाली एकदम देसी स्टाइल में ड्राई मटन की recipe. तो यहाँ पर मैंने डेढ़ के जी मटन लिया और उसे धो लिया है। इसके बाद मैंने चढ़ाया कुकर। कुकर में मैं डाल रही हूँ थोड़ा सरसों का तेल और फ़ोरन के लिए मैं ले रही हूँ दो तेज़पत्ता, दो खड़ी लाल मिर्च, एक चम्मच गोटा जीरा और तीन लौंग। और यहाँ पर मैंने आधा के जी प्याज लिया है, इसे पहले ही काट कर रख लिया है। जैसे ही तेल गर्म होता है हमें डालना है फ़ोरन। अब फ़ोरन के कलर चेंज होते ही मैं डाल दे रही हूँ कटा हुआ प्याज। अब प्याज हमारा अच्छे से गले, इसके लिए मैं डाल रही हूँ स्वादानुसार नमक। अब प्याज को हमें थोड़ा भूनना है, तब तक हम लोग तैयारी कर लेते हैं मसालों की। तो मसालों में मैंने लिया है थोड़ा जीरा, थोड़ा धनिया धनिया, थोड़ा गोल मिर्च, पाँच लाल मिर्च और लहसुन के दाने। तो इसे हम लोग पीस लेंगे। और इस मसाले में मैं डाल रही हूँ थोड़ा हल्दी। इधर हमारा प्याज भी हल्का गुलाबी हो चुका है। तो अब मैं डाल रही हूँ पीसा हुआ मसाला। और हमारा मसाला वेस्ट ना जाए और अच्छे से पके, इसके लिए मैं डाल रही हूँ थोड़ा पानी। तो अब हम इसे पाँच से दस मिनट तक भून लेंगे। अब मटन में आप लोग देख रहे होंगे कि मैंने मटन के फैट को भी ज़्यादा रखा है। इससे क्या होता है ना कि हमारा मटन कम तेल में भी अच्छे से गल जाता और ग्रेवी में टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है। तो हमारा मसाला पाँच से दस मिनट तक भुन चुका है। तो मैं इसमें डाल रही हूँ सारे मटन के पीसेस। तो अब हम लोग इसे अच्छे से चला लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच मीट मसाला और मीडियम फ्लेम पर इसे पाँच मिनट तक भून लेंगे। इसके बाद लीड लगाकर हमें मीडियम फ्लेम पर एक विसल लगाना है। तो देखिए, एक विसल लगाने पर प्याज से सारा पानी छूट चुका है और अब हमें इसे मटन में पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो अब हम इसे लीड लगाकर विसल के बिना ही भूनना है। बस थोड़ी थोड़ी देर में हम लोग इसे चलाते रहेंगे ताकि हमारा मटन जले नहीं। तो देखिए, थोड़ी देर में ही मटन अच्छे से भुन चुका है और पक भी गया है। आप चाहे तो इसमें ग्रेवी के लिए पानी भी डाल सकते हैं या फिर इसे ड्राई भी खा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ इसे ड्राई ही सर्व कर रही हूँ।